हमारे महाराजी को मैंने कब कोई कोई गरबर होते हैं तो कहते है वो ऐसा है बस निप्टाती है खुदी अब आप लोग समझें तो होता ये है नरक के दुख से बचना है तो जो पाब किया है उसका प्राष्चित करने बड़े पाब का बड़ा प्राष्चित जोटे पाब का छोटा राजा ने सुचा कि पाप तो मेरे सी भी हुआ है मैंने तो कोई प्राश्चित किया नहीं मेरी क्या आद हुए अच्छा कई पाप हम उनका प्राश्चित नहीं कर पाए तो उनके फल की दुरुगती हमको भोगनी पड़ेगी ज्यान के द्वारा और कर्म के द्वारा दोनों के द्वारा कर्म का प्राश्चित नहीं हो सकता है क्यों? जान करके भी ये पाप है अर्जुन कहते हैं जान पूज करता है बला दिव नहीं हो जीता हमको मालो ये पाप है और कर रहे हैं और मैं प्राश्चित किया लेकिन पाप करने की प्रृत्ती का नाश नहीं होता है प्राश्चित करने से पाप करने की प्रृत्ती का नाश नहीं होता है इसलिए प्राश्चित किया शुद्वे और फिर वही पाप किया केल प्रृत्तोयम बता दिया फिर पाप किया तो ये तो चलो अपने गरधब शनान क्यों गजशनान कर देते हैं उसका विचारे करना भी गया गजशनान वथ हो गया हमेरे हां याथ योगा नहलाओ और बह रा करके फिर अगर इतनी मिट्टी निखली होगी तो इतनी मिट्य था फ्र फर फॉर जितनी मिट्टी धोग या उसे कई गुणि ज्यादा मिट्टी फिर ला लेता है तो ये गजशनान वथ हो गया है ये कर्मानुष्ठान से तो पृत्ती नहीं मिले तो ये पृत्ती कैसे नश्ट होगी पाप की पृत्ती नश्ट होनी चाहिए प्राप की पृत्ती के नाश के लिए अंता कर्ण में परिवर्था लाना होगा अंता कर्ण में पाप करने की पृत्ती मने मन ही नहीं करना चाहिए मन से तो कर रहे है बाहर करमेंद्रियानी सैयम्यों या आस्ते मनसास्मरन इंद्रियार्था विमूर हात्मा तो इसलिए मिध्याचार नहीं कर मन की प्रवर्थी बोलो तो उसके लिए कहा है कि नरक से बचने का मार्ग है भगवान के चरणार बिंद में अपने मन को लगा दो भगवान के चरणार बिंद में मन लगाने के लिए बताया गया यहां नाम श्रवन नाम कीर्तन और नाम श्मरन नाम में जीव का बल नहीं है भगवान का बल है यह भगवान के अधीन है नाम हमारे अधीन नहीं है इसलिए नाम उच्चारण करता के बल से अपना फल नाम नहीं दिखाता है बलकि जिस प्रभू का नाम है उसके बल से अपना फल दिखाता है विश्चु पुरान का मंत्र है श्लोक है नाम नी यावति शक्ति पाप निर बरहने हरे है हरे है नाम नी यह दोश है उसके काल हो रहा है भगवान के नाम में कितनी शक्ति है पाप को जलाने की एक नाम में नाम नी एक बचन हरे ह नाम नी भगवान के एक नाम में यावति शक्ति पाप निर बरहने माने दहने निरवापने पातकी माने जो बहुत पापी है माने जिसका स्वाव ही है पाप करना अईसा पातकी मनोशे भी उतने पाप नहीं कर सकता है पातका में यहाँ जातों एक वचनम है बहुत पाप क्यों पातकी है एक पाप में होता है तो पर पातकी थोना कह रहता है तो जो लोग संद का स्मरन कर रहे थे उस संद का संदेश आया है तो हम लोग शेयर कर लेते हैं पूजराम देव बाबा का हमारे संग बड़ाशने है अपना वो कारिकम पूरा करके वहां से वो चल दिये थे हेलिकॉप्टर से रास्ते पुराली वगरा जुड़ाई के कारण विजबिल्टी गड़ बड़ा गई और लिखा है कि आधे रास्ते से उनको वापस मुड़ना पड़ा क्योंकि अगर विजबिल्टी न होते हेलिकॉप्टर की यातरा नहीं करने के बाब आपने बहुत ठीक किया रिष्क नहीं लेनी चाहिए आप तो मेरे पास बैठे ही हो आपका प्रेम आप वहां से चले हमारे कई संत्हें स्वास्तित्याद के कारण नहीं आप आए अब तक नहीं आप आए या इसके पहले वो सब के सब बात देते हैं शरीराने के कारण तो हम आप सब की तरफ से बाबा को पड़ाम करें आप सब उनको पड़ाम कर सको इसलिए मैंने सूचना दी वरना मैं काहे को सूचना देता है ऐसे आती रहती है तो हम सब लोग उनका बंदन करते हैं विचारे रहे थे और नहीं आपाए तो तो हम उनकी पीड़ा को शेयर करते हैं और आप सब की तरफ से भी और अपनी तरफ से उनका वंदन और विनंदन करते हैं हम आपके प्रेम के साथ प्रश्ण होता है कि ये लॉजिकन है आदमी पाप करे दुनिया भर के और एक हरी का नाम भी आहरे नमा बस सारे पाप खतम प्रमार ये कैसे तो देखो माई डियर इसमें पाप राशी का अल्प या महत मुख्य नहीं है नाम की जो अपनी सामर्थ ये पाप दहन की उसका महत्व है रूई सो ग्राम है या सो क्विंटल है इसका कोई महत्व नहीं है आग की एक चिनगारी सो ग्राम रूई को भी भस्म कर देगी और सो क्विंटल रूई को भी भस्म कर देगी करोण क्विंटल को भी भस्म कर देगी तो पाप का महत्व नहीं है नाम में पाप के दाहकत की शक्ति का सामर्थ है हरी के नाम में इतनी सामर्थ है तो इसके माने पाप करो और हरी का नाम ले लेओ और फिर पाप करो एक हमारे थे उसने बागी क्रिया सीख ली थी बागी क्रिया होती है खीर खा करके फिर उसको ऐसे निकाला जाता है तो उसको खीर खाने का स्वाद आता था तो इसे लिए वो बार बार खीर खाए और बार बागी क्रिया करे अब बताओं उन्हों कौन है तो यह बागी के लिए नहीं कुछ और हुआ बागी के लिए विकार के लिखनी है नाम लेने के अनंतर प्राइश्चित होने के अनंतर शुद्धी के अनंतर अगर वही पाप फिर से किया गया तो फिर वो जाकर दो इसलिए पाप नाश करने के अनंतर वो पाप न करे और पाप की पृत्ती का भी नाश करते भगवान के जण कमलों का अगर ध्यान करते रहोगे नामस्मरन में तो तुम्हारे अजामिल त्रिकाल संध्या करने वाला कान्य कुछ ब्राम्भन है विद्वान है असाओ धानी बस किसी कुपुरुष को किसी काष्ट्रिय वेश्या के साथ असाइमित कर्म करते हुए देख लिया उस वेश्या के अंग बड़े आकरशन थे वालमी अजे अजामिल को सावधान हो जाना चाहिए था उस आकरशन से लेकिन ये अजामिल का प्रमात हो गया देखिए आकरशन ही इस तरह का होता है बलात आकरशित करते हैं और इसलिए उतना ही बल उसको विकरशित करने के लिए चाहिए हमको अपने मन के उपर इतनी दढ़ता चाहिए कि वो विकार हमको अपने और खीच न पाए अगर खीच ले गए तो माईडियर क्या होता हम अजामिल का जीवन देखे हमारे संत कहते थे पुजहरमिला पीजी देखो पर तको मत कई बाते कहते थे चलो पर ठको मत खाओ पर चको मत सब करते करते देखो पर ठको मत अएक बात द्रश्टी पड़ गई थी ठीक है देख लिया लेकिन फिर अब उसको देखने लगे आकर्शन पूर्वक्त मन को आँ भेज दिया और मन उन अंगों के संस्कारों से संस्कारा कारित हो गया अब जब वो संध्या करने के लिए बैठे तो प्राता कालीन सावित्री का ध्यान नहीं आ रहा था उसको इस विश्या के अंगों का ध्यान आ रहा था शिंतन के अनुसार क्रिया होती है अजामिल का पता न हुआ है विश्या को घर में ही ले आया यहां तक कथा हम लोगों के सावधान होने के लिए थी इसलिए कही गई आगे के कथा हम लोग जानते हैं संचिप्त में कोई महापुरुष्ट आये है मैंने स्मरन किया है कई बार पतिता से भी पतिता इस्त्री भगवती का रूप होती है वैसे हमारे यहां जो मंगल के चिन है उसमें वेश्या को भी मंगल का उसका मंगला मुखी कहा जाता है क्योंकि समाज की अमंगल की वी कुकृतियों को वो आत्मसाथ करके समाज को पवित्र रखती है पहले हमारे हां उनका भी सन्मान था वैशाली की नगरवधू का हम लोग स्मरण करते हैं उनको नगरवधू का आ जाता था तो वो यद्यपी इस तरे की थी अजामिल कई संताने में हो गई थी फिर अंतरवर्थ नी थी लेकिन संत आए उनको देख करके उसका मात्रत पिखल गया उन्हें संतों को प्रेंट भोजन कराया और सब को बड़े प्रेंट से हमारे संतों बड़े मेजाज कहते हैं कि अजामिल नहीं तरख खिलाय पला संतों बेठाल करके और जब प्रसंतों कमारे मसे किसी ने पूछा हो कि अरे यहां को ब्राम्मान का कोई घर आए क्या यहीं पूछन गर दिख्षा कर ले तो लड़के तो अच्छे होते ही हैं यहा बड़े भारी पंडी जी का घर है अजाविल पंडी जी का वहीं भेज जिया था विचारे संत आ गए थे अब पहुंच गए थे भोजन किया तो उनको पता तो चल गया कि कि इतने बड़े पंडीत का घर है लेकिन अजा मिलाए तो उसकी दृष्टी अपने आपी अच्छी थ तो ब्राम महनों ने कहा हम चल रहे हैं ठीक है हमें को दचना चाहिए रोटी मिल गए अब दचना दू मैं तो तो ने करें हमको धन्वन की दचना नहीं चाहिए तो क्या चाहिए तुम्हारी पत्नी अंतरवर्तिनी है इसके पुत्र होगा अजामिल को से पुत्रों का तो क्या जे माराज़ पुत्र ले जाओगी का बाबाजी बनाओगी नहीं तो उस पुत्र का नाम नारायन रखदेना यह हमको दखे अजामिल का ठीक है पदारो जा बड़ी शधा पूर्वक्त नहीं लेकिन नारायन नाम रखदिया आज कल नाम करन हमारे एक संस्कार है नाम करन के पीछे पूरा समक्र शास्त्र है हर अक्षर का अपना अपना एक सामर्थ्य है उसके कुछ स्वरूप है जो का उचारन से फल मिलेगा वो खा के उचारन से नहीं मिलेगा भावतिक भी दैविक भी और आत्मिक भी हर अच्छर के उचारन का आदि भावतिक आदि दैविक और आध्यात्मिक तीन तरीक सामर्थ्य होता है क्योंकि इनके उचारन से वातावरन में ध्वनी की तरंगे उत्पन होती है इनके उचारन के लिए हमारे व्याकरण शास्त्र में बड़ी चर्चा है का का उचारन कहां से करना है पा का उचारन कहां से करना है जा का उचारन कहां से करना है का वर का उचारन कंठ से करना है अकु विशर्जनिया नाम कंठा इसका उचारन कंठ से होगा इचुई शानाम तालू रिटुल सानाम मुधा लिटुल सानाम दंता यहां यहां स्पर्ष करा करके यह अच्छरों का उच्छारन करना है तो इसलिए जब अंदर से तो एक जैसी वो कल कौड से तो एक जैसी ध्वनी निकली लेकिन जैसे यहां टुन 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 करते हैं तार में हाथ ऐसे ऐसे करते हैं तो उसमें स्वर का भेद आ जाता है उसी तरह से जैसे यहां से नोट्स होते हैं वैसे यहां से भी होते है फिर उनके स्थान भी हैं उनके प्रयत्न भी हैं ये सब हर एक अक्षर के लिए अलग-अलग हो जाते हैं और हम जानते हैं कि ध्वनी की तरंगें प्रभाव डालती हैं भावतिक भी दैविक भी और अपने अंदर भी आप लोग भावतिक देख सकते हैं इसलिए आप देखें हमारे फिजिक्स में हैं एक लेम्डा लेम्डा माने एक ध्वनी की तरंग के इसके बीच की दूरी को लेम्डा कहते हैं अब हमको यह याद है हम उसका अब उसकी पढ़ेते हैं इसलिए हमको याद तरंग अधाई रे कहते हैं हिंदी में चलो हाँ यह तो उसकी नाप के लिए परिच्छा की जाती कुन्ष ट्यूब की एक ट्यूब होती उसके अंदर लाइको पोडियम पाउडर ढाल दिया जाता है इधर की तरफ से कुछ किंग करके धुनी उत्पन की जाती उस धुनी कुछ पन करने से धुनी की तरंगे आती ऐसे ऐसे करके तो जहां तरंग पर्ष कर रही पाउडर को वहां से पाउडर हट जाएगा और जहां ऊपर वहां इकठा हो जाएगा तो ऐसे ऐसे करके करके और छोटी-छोटी वह बन जाते हैं पिंटे जैसे आप लोग वैसे करनों देखा होगा ऐसे छोटी-छोटी बन जाते हैं यहां ध्वनी है और उसका ये प्रभाव है या चोनिंग फास करते हैं मानें ये ध्वनी के प्रभाव ये दिखाई पर रही अरे और प्रभाव क्या है एक ध्वनी उत्पन करके देख लिए और फिर उसका परिणाम भी देख लिए बातन हाथी पाईए बातन हाथी पाओ शब्द की शक्ति तो माईडियर हर वर्ण की एक विशिष्ट उड़ जा है उस उचारण से जो उर्जा उधपन होती है और वो जो बालक है जिसका नामकरण संसकार किया जाना है उसको भविश्य में क्या कर्तब्य है तदनरूब अगर नामकरण किया गया तो ये उर्जा और उसकी जो स्वाभावी उर्जा है मिल करके दुगुनित या बहुगुनित हो जाएगी और अगर विरोधी है तो उसके आंतर उर्जा ये है और उसके नाम उच्चान कुर्जा भिन्न है दोने फिर टकराएंगे और उसका रिजल्टेंट जो बनेगा आगे काम देगा तो इसी लिए हमारे हां नामकरण संस्कार के पूरो किस अक्षर से नाम निकालना है उनिकालना जाता है इसके पश्चा इसको भविश्य में क्या करना है ये पंडित घर में हुआ है विद्वान बनेगा छत्री घर में बना है बलवान बनेगा वैश्य घर में पैदा हुआ है धनवान बनेगा व्यापार करेगा अमक उसमें हुआ है सेवारत होगा उस तरह के अनरूप नाम दिये जाते हैं